जय हिंद साथियों। तो आज हमारा ये नेक्स्ट लेक्चर होगा ramban static gk का। और सबसे पहले मैं आप सभी से क्षमा मांगता हूं कि कई दिनों से जो हो तो वीडियो नहीं पड़ा है, और इसका एक ख़ास रीज़न भी है क्योंकि हमारे परिवार में घर में एक ट्रेजेडी हुई है। हमारे दादाजी के जो हो तो लड़के थे तो उनका देहांत हो गया है, तो इसलिए कई दिनों तक वीडियो नहीं आ पाया, गांव जाना पड़ा। लेकिन अब जो हो तो वीडियो लेक्चर जो हो तो लगातार आएंगे और हम जल्द से जल्द ramban static gk को कवर करके, और जैसा कि मैंने पीछे जो हो तो आपसे प्रॉमिस किया है कि हम पॉलिटी को चालू करेंगे, वाइट बोर्ड में करेंगे और पूरी तरीके से उसको ख़त्म करेंगे। कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसमें से क्या क्या कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे याद करने हैं, वो ट्रिक्स सारी जो हो तो चीज़ें कवर करेंगे। ठीक है, तो हम इस मंथ में ramban static gk और पॉलिटी को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चालू करते हैं हम अपना जो हो तो लेक्चर। और यहाँ पे है अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय, जो 13 नंबर का टॉपिक है। तो बिना टाइम को गंवाए हुए देखिए पहला क्वेश्चन इसमें क्या है, विश्व वन्य जीवन निधि का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? ग्लाइड में। कहाँ पे हो जाएगा? ग्लाइड में। अगला क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। United Nation Environment Programme UNEP का मुख्यालय नैरोबी में है। अगला क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना 1946 में हुई थी। International Court of Justice the Hague में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, WTO का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में स्थित है। UNO का मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में स्थित है। UNICEF, तो यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो न्यूयॉर्क में। UNICEF। UNESCO का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पेरिस में स्थित है। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो फ्रांस में स्थित है। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है। वीपो का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। IMO का मुख्यालय लंदन में स्थित है। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन DC USA में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी में स्थित है। किस देश में सार्क सचिवालय का मुख्यालय स्थित है? तो नेपाल में। एशिया के देशों में अकेला कौन सा देश G8 में शामिल है? तो Japan. BRICS New Development Bank NDP का मुख्यालय शंघाई में स्थित है। UNDP की स्थापना 1965 में हुई थी। ADB की स्थापना 1966 में हुई थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो अगला क्वेश्चन हमारे साथ यहाँ पे WHO का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? स्विट्जरलैंड में स्थित है। मानव विकास सूचकांक कौन तैयार करता है? तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम UNDP करता है। विश्व व्यापार संगठन जो अब गैट के स्थान पर है का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जिनेवा पर है।
किस वर्ष विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई? तो 1995 में हुई। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो IMF द्वारा तैयार की जाती है। विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय रोम में स्थित है। किस वर्ष में दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन 1985 में इसका गठन किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यूनिडो की स्थापना हेतु किस वर्ष में एक प्रस्ताव पारित किया था? तो 1966 में पारित किया था। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो वियना में। WHO की स्थापना कब हुई? तो 1948 में हुई। अगला क्वेश्चन है IAAF का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मोनेका। यहाँ पे जो डेट है तो मतलब जब क्वेश्चन आया होगा पेपर में, मतलब डेट सहित दिया होगा, तो आपको थोड़ा सा डेट में भी ध्यान देना है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? 1995 में। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो एम्स्टर्डम में। अगला क्वेश्चन है ओपेक का मुख्यालय वियना में स्थित है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। एशियन फुटबॉल संघ का मुख्यालय कुआलालंपुर में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलक संघ का मुख्यालय बुडापेस्ट हंगरी में स्थित है। ओपेक का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में स्थित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है। IAEA का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ऑस्ट्रिया में स्थित है। IAIIB का मुख्यालय बीजिंग चीन में स्थित है। यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी का मुख्यालय टोक्यो जापान में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखें तो UNDP का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो न्यूयॉर्क USA में। IMF का मुख्यालय वाशिंगटन DC में। ADB का मुख्यालय मनीला फिलीपींस में। ICAN का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में और OECD का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है। प्रैक्टिस बेस्ड देखें तो यहाँ पर है पहला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किस युद्ध के अंत में किया गया था? तो द्वितीय विश्व युद्ध के अंत में। वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचक निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व व्यापार संगठन का सदस्य नहीं है? तो ईरान नहीं है। अगला क्वेश्चन, अफगानिस्तान सार्क के किस वर्ष शामिल हुआ? तो सार्क में किस वर्ष शामिल हुआ? तो ये हो जाएगा 2007 में। वर्तमान में सार्क में कितने सदस्य हैं? तो 9 सदस्य हैं। Ease of doing business report किस संगठन द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो वर्ल्ड बैंक द्वारा की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा देश G7 का सदस्य नहीं है? तो G7 का सदस्य कौन सा नहीं होगा? इसमें रूस नहीं होगा। कौन सा? रूस। अगला क्वेश्चन, 1945 में UNO के गठन के समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी? तो 51 थी।
यूएन चार्टर का स्थापना दिवस क्या है? तो इसका स्थापना दिवस 24 अक्टूबर 1945 है। भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ में शामिल हुआ? तो 1945 में ही शामिल हो गया था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? तो 5 स्थायी और 10 अस्थायी होते हैं, जिनका कार्यकाल अस्थायी वालों का 2 साल का होता है। इनमें से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? तो भारत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक हथियार निषेध संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो नीदरलैंड में स्थित है। क्विक रिमाइंडर देखें तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करें तो न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका 1945 24 अक्टूबर 1945 में स्थापना। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को की बात करें तो पेरिस फ्रांस में मुख्यालय 1945 में जो हो तो इसकी भी स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की बात करें यूनिसेफ की तो न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में मुख्यालय और इसकी स्थापना 1946 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम UNDP इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका और स्थापना 1965 में हुई थी। ये थोड़ा आपको डेट भी हल्का सा जो हो तो याद रखना है ताकि कहीं कंफ्यूजन ना हो। कभी कभी डेट से आ जाते हैं तो फिर दिक्कत होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो हो तो मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जिनेवा स्विट्जरलैंड 1919 में इसकी स्थापना। विश्व खाद्य कार्यक्रम रोम इटली में मुख्यालय 1961 में स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वाशिंगटन डीसी अमेरिका में और 1944 में स्थापना। विश्व बैंक की बात करें तो वाशिंगटन डीसी अमेरिका में और 1944 में स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी वियना ऑस्ट्रिया और 1957 में स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति लुसाने स्विट्जरलैंड 1894 में स्थापना। विश्व व्यापार संगठन जिनेवा स्विट्जरलैंड 1995 में स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय Red Cross and Red Crescent Movement Geneva Switzerland 1863 में स्थापना। यूरोपियन संघ ब्रुसेल्स बेल्जियम 1993 में स्थापना। अगले पॉइंट की बात करें तो अगला पॉइंट हमारे सामने आ जाएगा। नाटो की बात करें तो नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में, स्थापना 1949 में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की बात करें तो हेग नीदरलैंड 1945 में स्थापना। विश्व आर्थिक मंच जिनेवा स्विट्जरलैंड में 1971 में स्थापना। एशियाई विश्व विकास बैंक मनीला फिलीपींस 1966 में स्थापना। अफ्रीकी संघ की स्थापना की बात करें तो अदीस अबाब में इसका मुख्यालय है और 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन तो लंदन यूनाइटेड किंगडम और 1948 में स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन की बात करें तो मॉन्ट्रियल कनाडा 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। Organisation of Petroleum Exporting Countries OPEC तो इसकी स्थापना वियना ऑस्ट्रिया और 1960 में स्थापना। इसका मुख्यालय कहाँ पर हो जाएगा? Vienna Austria.
ब्रिक्स की बात करें तो इसका स्थायी मुख्यालय नहीं है, अध्यक्षता घूर्णन आधार पर होती है, मतलब एक बार इस कंट्री की, अगले बार दूसरे कंट्री की, ठीक है। गुट निरपेक्ष आंदोलन की बात करें तो स्थायी मुख्यालय नहीं है, अध्यक्षता घूर्णन आधार पर होती है और इसकी स्थापना 1961 में होती है। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय हेग नीदरलैंड में मुख्यालय है और 2002 में इसकी स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की बात करें तो पेरिस फ्रांस 1974 में स्थापना हुई थी। विश्व वन्य जीव कोष की बात करें तो ग्लाइड स्विट्जरलैंड और 1961 में स्थापना हुई थी। अगले टॉपिक की बात करें तो 14 नंबर टॉपिक है हमारा देश की मुद्रा और राजधानी, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पीडीएफ की बात करें तो पीडीएफ आपको जो तो टेलीग्राम में मिल जाएगा और टेलीग्राम की लिंक दी हुई है चैनल पे, तो आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन देखते हैं, थिम्पू भारत के किस पड़ोसी देश की राजधानी है? तो भूटान की हो जाएगी। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल हो जाएगी। यूएई की मुद्रा क्या हो जाएगी? दिरहम। हेलसिंकी किसकी राजधानी है? तो फिनलैंड की। हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा हंगेरियन फोरिंट। इजराइल की राजधानी जेरूसलम। पोलैंड की राष्ट्रीय मुद्रा जलाटी। ओमान की राजधानी मस्कट। बगदाद किसकी राजधानी है? इराक की। पटाका किस देश की मुद्रा है? तो मकाऊ। पेरिस किसकी राजधानी है? फ्रांस की। ओटावा किसकी राजधानी है? कनाडा की। स्वीडन की राजधानी का नाम क्या है? स्टॉकहोम। पोर्ट ऑफ स्पेन किसकी राजधानी है? तो त्रिनिदाद टोबैगो। विश्व में कुल कितने देशों की संख्या है? तो 195। मलेशिया की मुद्रा क्या है? तो रिंगिट। अगला है यूनान की राजधानी क्या है? एथेंस है। कोलंबो किस देश की राजधानी है? श्रीलंका की। इटली की राजधानी रोम। नसाउ किस देश की राजधानी है? बाहामास। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद। बोत्सवाना की मुद्रा पूला। तुर्की की राजधानी अंकारा। अगले बात करें तो आगे हमारा हो जाएगा साइप्रस की राजधानी कौन सी है? तो निकोसिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा। रियल किस देश की मुद्रा है? तो ब्राजील की। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन। युगांडा की राजधानी कंपाला। आयरलैंड की राजधानी डबलिन। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना। अबू धाबी किस देश की राजधानी है? यूनाइटेड अरब अमीरात की। यूरोपियन संघ की आधिकारिक मुद्रा क्या है? तो हो जाएगी यूरो। एम्स्टर्डम किसकी राजधानी है? तो नीदरलैंड की। मनत किस देश की मुद्रा है? अजरबैजान। जापान की मुद्रा एन। बाहत किस देश की मुद्रा है? तो थाईलैंड की। सीरिया की राजधानी कौन सी है? तो दमिश्क।
वियतनाम की राजधानी हनोई। श्रीलंका की राजधानी कौन सी थी? तो अनुराधापुर। हवाई द्वीप की राजधानी क्या है? होनोलुलु। काराकस किस देश की राजधानी है? तो वेनेजुएला। पेरू की राजधानी लीमा। म्यांमार की नई राजधानी नायपीडा। फिजी की राजधानी सुवा। रूबल कहाँ की मुद्रा है? तो रूस की। बांग्लादेश की मुद्रा टका। ऑस्ट्रिया की मुद्रा यूरो। ठीक है, ऑस्ट्रिया की मुद्रा यूरो हो जाएगी। कोपेनहेगन किसकी राजधानी है? डेनमार्क की। ऑस्ट्रेलिया के एकमात्र द्वीप राज्य का नाम बताइए तो तस्मानिया। क्या हो जाएगी? तस्मानिया। आगे यदि हम देखें तो रायड जार किस देश की मुद्रा है? तो दक्षिण अफ्रीका की। तल्लिन किस देश की राजधानी है? तो एस्टोनिया की। बैंकॉक किस देश की राजधानी है? थाईलैंड की। भूटान की मुद्रा नोगुत्रुम। अगला क्वेश्चन देखें तो मलोबो किस देश की राजधानी है? तो इक्वेटोरियल गिनी की। अम्मान किस देश की राजधानी है? जॉर्डन की। दुशांबे किसकी राजधानी है? तजाकिस्तान की। केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। साउथ कोरिया की मुद्रा क्या है? वॉन। आगे देखें तो ब्राजील की राजधानी क्या है? ब्रासीलिया। अगला देखें तो इजिप्ट की मुद्रा क्या है? पाउंड है। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है। स्विट्जरलैंड की मुद्रा क्या है? तो स्विस फ्रैंक है। आगे देखें तो नाइजीरिया की मुद्रा क्या है? नायरा। डेनमार्क की मुद्रा क्या है? क्रोन। स्वीडन की मुद्रा क्या है? क्रोन। हंगरी की राजधानी क्या है? बुडापेस्ट। और जाम्बिया की राजधानी क्या है? लुसाका। नामीबिया की मुद्रा क्या है? नामीबियन डॉलर। और मापुटो किसकी राजधानी है? तो मोजाम्बिक की। मैड्रिड किसकी राजधानी है? तो स्पेन की। आगे यदि हम प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हो जाएगा, विश्व की मुद्राओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही ढंग से मेल खाता है? तो म्यांमार की जो है तो मुद्रा क्या हो जाएगी? क्यात, यही जो हो तो मेल खाता है। ठीक है, तो आगे देखते हैं कौन सा शहर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है? तो पर्थ है। अगला क्वेश्चन, भारत के किस पड़ोसी देश में रुपए को मुद्रा के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? तो बांग्लादेश में टका का यूज करते हैं। सियोल किसकी राजधानी है? तो दक्षिण कोरिया की। निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? तो प्रिटोरिया। प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? तो प्रिटोरिया हो जाएगी इसकी, दक्षिण अफ्रीका की। प्राग किसकी राजधानी है? चेक गणराज्य की। रिपब्लिक सिंगापुर की आधिकारिक मुद्रा क्या है? तो सिंगापुर डॉलर। आगे बात करें तो देश और राजधानी, देश और उसकी राजधानी का इनमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कजाकिस्तान की ये जो बिश्केक लिखा है ये क्या हो जाएगी हमारी? गलत हो जाएगी। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखते हैं यदि हम, तो अगला क्वेश्चन हो जाएगा माले किसकी राजधानी, माले किसकी राजधानी है? तो मालदीव की। माले किसकी राजधानी है? तो मालदीव की। लंदन किसकी राजधानी है? तो यूके की हो जाएगी। ठीक है, आगे यदि हम बात करें तो कूना निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा है? तो ये हो जाएगी क्रोएशिया की। मैड्रिड किसकी राजधानी है? तो स्पेन की।
उस देश का नाम बताइए जिसकी मुद्रा रुपया नहीं है। तो म्यांमार की जो हो तो मुद्रा नहीं है रुपया, ठीक है। आगे बात करें म्यांमार की मुद्रा क्या हो जाएगी? म्यांमार की मुद्रा शायद नैपीडा है, आप जो हो तो देखिएगा इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुर्तगाल की राजधानी क्या हो जाएगी? लिस्बन। निम्नलिखित में से कौन सा बेलारूस की राजधानी है? तो मिन्स्क। आगे देखें हैं यदि हम तो अगला क्वेश्चन हो जाएगा अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स। अगला क्वेश्चन देखें, प्योंगयांग की किसकी राजधानी है? तो उत्तरी कोरिया की। इटली की मुद्रा क्या है? तो यूरो है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? तो सिडनी राजधानी नहीं है, ठीक है। आगे देखें तो दिनार किस देश की मुद्रा है? तो दिनार जो है तो इराक की मुद्रा हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे क्विक रिमाइंडर बात करें तो भारत नई दिल्ली रुपया, यूएसए की बात करें तो वाशिंगटन डीसी डॉलर, ब्रिटेन की बात करें तो लंदन हो जाएगी राजधानी, पाउंड स्टर्लिंग, दक्षिण अफ्रीका की प्रिटोरिया रेड, ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा ऑस्ट्रेलियन डॉलर। पाकिस्तान की बात करें तो इस्लामाबाद पाकिस्तानी रुपया, नेपाल का काठमांडू नेपाली रुपया, बांग्लादेश का ढाका टका, जापान का टोक्यो एन और चीन का हो जाएगा बीजिंग युआन, दक्षिण कोरिया का सियोल बोन। आगे देखें तो कनाडा का ओटावा कनाडियन डॉलर, ब्राजील का ब्रासीलिया और ब्राजीलियन रियाल, जर्मनी का बर्लिन और यूरो। यहाँ पे साथियों मैं काफ़ी स्पीड के साथ चलने का प्रयास कर रहा हूँ क्योंकि एग्जाम पूरे लगे हुए हैं। यदि हम बहुत डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे तो जो हो तो समय बहुत ज़्यादा लगेगा। आगे देखो तो फ्रांस का पेरिस यूरो, भूटान का थिम्पू गोल्ट्रम, ईरान की बात करें तो तेहरान रियाल, इराक की बात करें तो बगदाद ईरानी दिनार। तो ये ईरानी नहीं आता है, ठीक है, ईरानी नहीं आएगा तो कंफ्यूजन होगी, पीछे का आपको याद रखना है दिनार। आगे बात करें अफगानिस्तान का तो काबुल अफगानी, मलेशिया की कुआलालंपुर और रनगिट, म्यांमार की नेपीदा या नेपीडा और क्यात इसकी क्या है मुद्रा है, ठीक है। तो श्रीलंका कोलंबो, श्रीलंका की राजधानी क्या हो जाएगी? कोलंबो और रुपया। सऊदी अरब की रियाद और रियाल, रूस का मास्को और रूबल, पोर्ट लुइस का रुपया, मॉरिशस का पोर्ट लुइस और मुद्रा रुपया। न्यूजीलैंड की बात करें तो वेलिंगटन राजधानी और डॉलर मुद्रा। थाईलैंड की बात करें तो बैंकॉक राजधानी और क्या बात है, ये क्या है बात, क्या तो वहाँ का है जो तो म्यांमार का, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यांमार की मुद्रा क्या है, क्यात है।
तो यहाँ पे बात है। आगे देखें हम तो वियतनाम की हनोई और डोंग यहाँ की मुद्रा हो जाएगी। अब यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट पेज है तो हो जाएगा हमारा किस फर्म जो टॉपिक है, तो टॉपिक नंबर 15 और अंतरिक्ष कार्यक्रम स्पेस प्रोग्राम। किस फर्म ने भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम पर आधारित भारत का पहला हैंड हेल्ड नेविगेशन डिवाइस पेश किया है? तो एलेना जियो सिस्टम्स ने पेश किया है। जनवरी 2018 से 2022 तक इसरो प्रमुख रूप में किसने काम किया? तो डॉक्टर के सिवन ने काम किया। निम्नलिखित में से कौन सा अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला है? तो रेयानाह बरनावी, रेयानाह बरनावी है। और 19 जुलाई 2023 को इसरो ने तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स में किस मिशन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो गगनयान मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन का परीक्षण किया। एलेना जियो सिस्टम्स ने विभिन्न बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए सटीक दिशा निर्देश प्रदान करने के लिए भारत का पहला क्षेत्रीय नेविगेशन सिस्टम सैटेलाइट सिस्टम आधारित डिवाइस पेश किया है। ठीक है, तो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन सा है? तो चंद्रयान 3 है। स्काई रूट एरोस्पेस के सह संस्थापक और CEO कौन है जो भारत के पहले निजी तौर पर विकसित रॉकेट को लॉन्च करने का श्रेय पाने वाली प्रमुख घरेलू एरोस्पेस कंपनी है? तो पवन चंदना। ठीक है, चंद्रयान 3 को किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था? तो श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष किस तारीख को अंतरिक्ष विभाग के सचिव और अंतरिक्ष आयोग के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया? तो 14 जनवरी 2022 को। आगे देखें तो श्रीहरिकोटा में भारत का पहला निजी उपग्रह वाहन लॉन्च पैड कब खोला गया? तो नवंबर 2022 को। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने अपना LVM3 M3 mission कब सफलतापूर्वक पूरा किया? तो मार्च 2023 में। आगे क्वेश्चनों की बात करें तो अगला हो जाएगा अपन का मार्च 2023 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने अपने सबसे भारी रॉकेट LVM3 के साथ UK स्थित वन वेब समूह से संबंधित 36 उपग्रहों को सफलतापूर्वक स्थापित किया। PSLV कक्षीय प्रायोगिक मॉड्यूल किस संगठन से संबंधित है? तो इसरो से संबंधित है। भारत की कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल्स पूरी पृथ्वी सेकेंड का चांदीपुर उड़ीसा से सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की प्रत्येक कक्षा में 90 से 93 मिनट लगते हैं। क्या लगते हैं? 90 से 93 मिनट लगते हैं। भारत के पहले चंद्रयान को क्या कहा गया था? तो चंद्रयान फर्स्ट कहा गया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब की गई? तो 1969 में की गई। इसरो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो बेंगलुरु में। इसरो का रॉकेट लॉन्च पैड भारत में कहाँ स्थित है? तो श्रीहरिकोटा में। पहला उपग्रह जिसे अमेरिका द्वारा 1958 में प्रक्षेपित किया गया था तो एक्सप्लोरर 1 को। दुनिया का पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक फर्स्ट। भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ स्थित है? तो अहमदाबाद में स्थित है। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए। तो राकेश शर्मा। राकेश शर्मा ने जिस अंतरिक्ष यान में अंतरिक्ष की यात्रा की थी उसका नाम सोयूज जेड गेरा। राकेश शर्मा ने किस देश के अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष की यात्रा की थी? तो सोवियत संघ के अंतरिक्ष यान से की थी। मंगलयान कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो श्रीहरिकोटा से। इसरो का पहला स्वदेशी मानव अंतरिक्ष मिशन कौन सा है? तो गगनयान है। आगे यदि हम बात करें तो ये हो जाएगा इसरो का पहला सूर्य मिशन 2019 में आदित्य L1 को शुरू किया गया था। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो विक्रम साराभाई को। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति 1969 में जो तो गठन किया गया। किस वर्ष भारत में अपना पहला सैटेलाइट लॉन्च किया? तो 1975 में। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम यूरी गागरिन। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में। इसरो के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो विक्रम साराभाई। भारत के प्रसिद्ध मंगल ग्रह अभियान को किस नाम से बुलाया गया है? तो मॉम के नाम से बुलाया गया है। मंगल ऑर्बिटल मिशन मंगल को किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था? तो 2013 में। मंगल ग्रह की कक्षा में अपने अंतरिक्ष यान को प्रथम प्रयास में ही प्रविष्ट करने वाला प्रथम देश भारत। उस प्रथम उपग्रह का नाम बताइए जिसे विशेष रूप से शिक्षा के प्रयोजन से समर्पित किया गया था? तो एडुसैट को। अगला क्वेश्चन है, GSAT-3 को और किस नाम से भी जाना जाता है? तो एडुसैट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो तो मंगल मिशन को किस रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया गया था? तो PSLV C25 से प्रक्षेपित किया गया था। आगे की बात करें यदि हम तो यहाँ पे अगला हो जाएगा हमारा क्वेश्चन, पहला भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब प्रक्षेपित किया गया था? तो ये हो जाएगा 19 अप्रैल 1975 को। इसरो द्वारा भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? तो आर्यभट्ट था। कौन सा हो जाएगा? आर्यभट्ट। आगे बात करें तो भारत का पहला अंतर्ग्रहीय अभियान कौन सा था? तो हो जाएगा मंगल मिशन। आगे बात करें तो चांद पर मानव को ले जाने वाला लूनर अभियान क्या था? तो अपोलो 11। किस राज्य में उपग्रह प्रक्षेपण वाहन के लिए इसरो ने सेकंड लॉन्च पोर्ट सेटअप किया है? तो तमिलनाडु में। आगे बात करूं तो जुलाई 2019 में चंद्रयान 2 को किस वाहन द्वारा प्रक्षेपित किया गया था? तो GSLV MK3 M1 से। नील आर्मस्ट्रांग चांद पर कब उतरे? 20 जुलाई 1969 को। किस राज्य में भारत का पहला स्पेस सेटअप टेक पार्क स्थापित किया गया? तो केरल में। कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी 2024 तक चंद्रमा पर प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री को उतारने की योजना बना रही है? तो नासा। आगे बात करें तो कौन सी कक्षा को मौसम निगरानी उपग्रहों को रखने के उद्देश्य सबसे उपयुक्त माना जाता है? तो भूस्थिर कक्षा। आगे बात करें तो भारत द्वारा लॉन्च किए गए चंद्रयान सेकेंड के लैंडर को नाम दिया गया था, तो उसे विक्रम नाम दिया गया था। कौन सी एक स्वतंत्र भारतीय उपग्रह आधारित स्थापना प्रणाली है? तो नाविक। आगे की बात करें तो भारत के पहले कृत्रिम उपग्रह आर्यभट्ट को कौन से वाहन से ले जाया गया था? तो C1 Intercosmos से ले जाया गया था। आगे हम बात करें तो यहाँ पे प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन हो जाएंगे। तो कौन सी वैश्विक स्थान निर्धारण प्रणाली नहीं है? तो भूविक। अगला क्वेश्चन है GSAT-30 एक संचार उपग्रह है। अंतरिक्ष में यात्रा करने वाले पहले बंदर का नाम क्या था? तो ये हो जाएगा अल्बर्ट सेकेंड, अल्बर्ट सेकेंड। आगे बात करें तो अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम तो लाइका हो जाएगा। इसरो किससे संबंधित है? तो अंतरिक्ष अनुसंधान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा भारत में अंतरिक्ष अनुसंधान के संदर्भ में व्योम मित्र किसका नाम है? तो भारतीय रोबोट का नाम है। नासा की बोलचाल में EVA क्या है? तो स्पेस वॉक है। जिस स्पेस शटल से सुनीता विलियम्स पृथ्वी से परे गई थी उसका नाम क्या था? डिस्कवरी। अगला क्वेश्चन है भारत का पहला पीको उपग्रह कौन सा है? तो ये हो जाएगा स्टूसैट। क्या हो जाएगा?
स्टूडसैट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, चंद्रमा के लिए भारत के दूसरे मिशन को किस नाम से जाना जाता है? तो चंद्रयान 2 के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, नील आर्मस्ट्रांग और एडविन अल्ड्रिन ने किस वर्ष चंद्रमा पर कदम रखा था? तो ये हो जाएगा 20 जुलाई 1969 में। भारत में SLV पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था? तो 1987 में। कितने अंतरिक्ष यात्रियों ने चांद की सैर की है? तो 12 ने की है। भारत का पहला सफल रक्षा उपग्रह इनमें से कौन सा है? तो ये हो जाएगा GSAT-7। ठीक है, क्विक रिमाइंडर की बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा चंद्रयान 3 की बात करें तो यहाँ पर ही इसको लॉन्च किया गया था 14 अगस्त 2022 को। भारत का तीसरा चंद्रयान अभियान, भारत ये कौन सा भारत का तीसरे नंबर का चंद्रयान अभियान है। और बात करें तो वैज्ञानिक उद्देश्य क्या थे? चंद्रयान 3 चांद की सतह और संरचना का अध्ययन करने पर केंद्रित था। घटक की बात करें तो इनमें से चंद्र लैंडर कौन सा था? विक्रम, और रोवर का नाम क्या था? तो प्रज्ञान। लक्ष्य क्षेत्र एक मिशन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर, ठीक है, क्षेत्र का अन्वेषण और अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया था। तो दक्षिणी ध्रुव के लिए इसे मुख्य रूप से डिजाइन किया गया था। आगे हम बात करें तो यहाँ आदित्य L1 के महत्वपूर्ण कुछ बिंदु दिए गए हैं, तो इनको भी देखते हैं। उद्देश्य की बात करें तो आदित्य L1 Bharat का पहला विशेष सौर मिशन है जो सूर्य की बाह्यतम परत कोरोना और इसके अंतरिक्ष मौसम पर प्रभाव का अध्ययन करने के लिए भेजा गया था। लॉन्च कब किया गया था इसको? तो इसे सूर्य पृथ्वी प्रणाली के पहले लॉन्ग्रेजियन बिंदु L1 पर जो हो तो इसको क्या किया गया था, इसको स्थापित करना था। के चारों ओर हेलो आकार के आवर्तन में लॉन्च किया गया था। ठीक है, आगे बात करें तो इसमें भारतीय अनुसंधान संस्थान और अंतरिक्ष संगठनों के बीच सहयोग शामिल है, जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो ने अग्रणी भूमिका दी है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने 3 टॉपिक इसमें कवर किए और इसका PDF आपको जो है तो दे दिया जाएगा टेलीग्राम में, तो वहाँ से आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। बाकी जो हो तो अगला लेक्चर ही जो हो तो आज ही बना देंगे और आज ही वो भी शायद अपलोड भी करेंगे, क्योंकि हम चाहेंगे कि जल्द से जल्द जो हो तो ये ख़त्म हो। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।